Excel VBA Series की इस वीडियो में Assign Macro को हटाना सिखेंगे अगर आप Module में लिखे Code को किसी Shape में Assign करते हैं तो वो Shape बटन की तरह काम करता है और जब उस पर क्लिक करते हैं तो वो बटन उस Code को Run करता है पर जब उस Assign की हुए Code को हटाना हो तो हम क्या करें? उसके लिए हमें Assign Macro में जाना है और यहां Macro Name को Select कर Delete कर देना है उसके बाद OK करना है अब उस बटन पर क्लिक कर देख सकते हैं हमने जो Code Assign किया था वो Remove हो चुका है